हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप एक Calendar पे कैसे प्लानिंग कर सकते हो। कुछ काम है जो आपको हर हफ्ते या हर महीने या हर साल या डेली करना पड़ता है, तो वो रिकरिंग इवेंट हम बोलते हैं, उसको कैसे क्रिएट करना है। हमने पिछले वीडियो में देखा था एक एग्जाम्पल, आपको एक क्रेडिट कार्ड बिल पेमेंट करना है। चलिए दोबारा बनाता हूँ मैं। पर क्रेडिट कार्ड बिल पेमेंट ऐसा है कि वो हर महीने करना चाहिए हमें, तो हर महीने में Calendar इवेंट मैं बनाना नहीं चाहूँगा। मैं चाहता हूँ मैं एक ही बार बनाऊँ, वो हर महीने मेरे पास रिमाइंडर आ जाए ऑटोमेटिकली। तो मैं क्रिएट पे जाऊँगा, दोबारा वही प्रोसेस, मोर ऑप्शन, तो ये है पे क्रेडिट कार्ड बिल्स। हमने पिछली बार क्या किया था अपने आप को रिमाइंड करने के लिए, बस यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक कर दिया था। पर अभी जो रिक्वायरमेंट है हम लोगों का, हम ये चाहते हैं कि ये हर महीने मेरे पास रिमाइंडर आए। सो हर महीने कब? सो मैं अगस्त से स्टार्ट करना चाहता हूँ कि अगस्त के सेकेंड, सेकेंड अगस्त से 11 से 12 बजे मेरे पास ये रिमाइंडर आए। नॉट ओनली अगस्त, मैं चाहता हूँ second September, second October, second November, second January, December, हर महीने, हर एक महीने मेरे पास रिमाइंडर आए। इसके लिए आपको एक फंक्शन का यूज़ करना है, इसको कहते हैं ये वाला डज नॉट रिपीट। इसका मतलब है कि अभी ये जो इवेंट है सिर्फ एक ही बार आपके पास रिमाइंडर आएगा, पर मैं अभी चाहता हूँ कि ये मुझे monthly आए। अब ये सब ऑप्शन को मत देखिए, मैं आपको एक बेस्ट तरीका सिखाता हूँ ये कस्टम का। देखिए अब इस पर क्या होगा, रिपीट एवरी वन वीक के जगह पे आप कर दीजिए मंथ। देखिए आ गया रिपीट एवरी मंथ। अब ये भी ऑप्शन है कि आपको monthly ऑन डे टू करना है, क्योंकि हमने ये डे टू पे डाला था, याद है आपको, हमने ये डे टू पे डाला था, इसलिए वो बोल रहा है डे टू। अगर मैंने यहाँ पे डे फोर डाला था, मतलब अगस्त फोर्थ, तो यहाँ पे आता monthly ऑन डे फोर या फिर monthly on the first Monday. तो कोई भी ऑप्शन आप ले सकते हो। मंडे क्यों? क्योंकि सेकेंड अगस्त शायद मंडे को है, इसीलिए। अगर ये थर्ड अगस्त होता तो बताता monthly ऑन फर्स्ट ट्यूसडे। तो कोई नहीं, हम monthly ऑन डे टू ही करते हैं। अगर ये जो, जो क्रेडिट कार्ड का बिल है ये तो आपका लाइफ टाइम चलेगा जब तक आपके पास क्रेडिट कार्ड है। तो ये एंड्स पूछता है, ये कब ये रिमाइंडर बंद हो जाए आपके पास आना। इस केस में हम रखेंगे नेवर, क्योंकि ये तो चलता रहेगा। बाकी दो केस मैं आपको कुछ और तरीके पे समझाऊंगा। तो फिलहाल तो इसको रखते हैं नेवर और डन। अब मैं करता हूँ इसको सेव। अगर आप इस तरह अपने अपने अकाउंट्स वाले को रिमाइंड करना चाहते हो monthly, आप वहाँ पे उसका अकाउंट पे ईमेल आईडी डाल सकते हो।
सो, मैं अगस्त सेकेंड पे पहुँच जाता हूँ। देखिए आप यहाँ से भी पहुँच सकते हो या फिर यहाँ से भी जाके टू पे आप क्लिक कर सकते हो। देखिए पहुँच गया। सो, देखिए अगस्त टू पे मेरे पास एक रिमाइंडर आ जाएगी, नोटिफिकेशन आ जाएगी, ठीक है। सो आइडियली जैसे हमने डिस्कस किया था सेकेंड सितंबर को आना चाहिए। चलिए मैं जाता हूँ सितंबर और सेकेंड, ये देखिए आप देख रहे हो सेकेंड सितंबर पे आ गया रिमाइंडर। अब मैं आपको अक्टूबर दिखाता हूँ, ये देखिए अक्टूबर सेकेंड, ये देखिए सैटरडे को आ गया रिमाइंडर। तो आप देखिए इस तरह नवंबर पे जाते हैं हम लोग लास्ट, देखिए इसका बेनिफिट क्या है। देखिए अगेन रिपीट कर रहा हूँ, जो चीज़ आपके माइंड पे है वो आप माइंड से हटा दीजिए, आप Calendar पे ले आइए, अपने आप को रिमाइंडर दीजिए, इंपॉर्टेंट काम है, आप मिस नहीं करोगे, जो ड्यू डेट्स है आप मिस नहीं करोगे। तो ये तो था हम लोगों का monthly रिमाइंडर्स। इसी तरह इसी तरह आप डेली, yearly, फॉर एग्जांपल आपको yearly आपको एल I C premium पे करना है, ये क्या होता है, yearly होता है। सपोज आपको जुलाई या फिर आपका ड्यू डेट है, फॉर एग्जांपल मे बी अक्टूबर महीने के आसपास ये ड्यू डेट है आपका। सो, कुछ दिन पहले का रिमाइंडर लगा दीजिएगा। सपोज अक्टूबर टेंथ को मेरा ड्यू डेट है तो पाँच को लगा दिया मैंने। अब ये डज नॉट रिपीट की जगह सीधे आ जाए कस्टम पे, ये सब आप इग्नोर कीजिए क्योंकि कस्टम पे ज़्यादा आपको ऑप्शंस मिलेगा। अब रिपीट एवरी वन क्या, अभी हमें मंथ नहीं करना, हमें ईयर करना है। सो, देखिए आ गया सिंपल। तो अब अगर मैं इसको डन कर दूं तो हर साल मुझे ये रिमाइंडर आ जाएगी। तो आप प्रीमियम्स का कर सकते हो, आप एनिवर्सरीज का कर सकते हो, आप बर्थडेज का कर सकते हो, तो आप कभी नहीं भूलोगे। और स्पाउसेस लोग आप अपने हस्बैंड या वाइफ का भी डाल दीजिए ताकि आपको मिस ना हो जाए, ताकि सब कोई खुश रहे इससे। ये हो गया आप सपोज आपका yearly वाला। फॉर एग्जांपल मुझे अपने टीम से ना weekly मीटिंग करना है, सो कोई भी weekly सेल्स मीटिंग है, सो डजेंट रिपीट पे जाइए, दोबारा कस्टम पे जाइए, अब रिपीट एवरी वीक, तो डे वीक मंथ हम अभी वीक करेंगे। इसमें बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। देखिए ये मीटिंग जो है, सपोज ये कोई पर्टिकुलर प्रोजेक्ट का मीटिंग है, मैं आपको एक दोबारा इसको चेंज करता हूँ। सपोज ये कोई प्रोजेक्ट ए का weekly मीटिंग है, तो मतलब ये जो प्रोजेक्ट है दो तीन महीने का प्रोजेक्ट है सपोज, उसका मीटिंग आप weekly करना चाहते हो। Doesn't repeat, custom, repeat every week, पर मैं ये मीटिंग चाहता हूँ कि हर मंडे करूँ, हर वेडनेसडे, हर फ्राइडे। आप देख रहे हो repeats on Monday, Wednesday, Friday. अब क्योंकि मैंने बताया ये दो महीने का मीटिंग है तो ये नेवर नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि मुझे दो महीने तक ही मीटिंग करना है, उसके बाद मुझे मीटिंग नहीं करना है, तो Calendar पे क्यों डालें। इसके लिए आप ये दो में से कोई भी ऑप्शन यूज कर सकते हो।
मीटिंग कब ख़त्म होगी। सपोज़ ये फिफ्थ अक्टूबर को ये स्टार्ट हो रही है मीटिंग, तो नवंबर दिसंबर, तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ये फिफ्थ दिसंबर तक ये मीटिंग चलेगी, ठीक है। उसके बाद से ये प्रोजेक्ट ख़त्म हो जाएगा, तो तब तक हम डिस्कस कर लेते हैं। तो ये आप इस तरह डाल सकते हो, या फिर आप बता सकते हो कि आफ्टर, मुझे लगता है दस मीटिंग के बाद ना ये हमें बंद कर देना चाहिए। सो फॉर एग्जांपल आठ लिख रहा हूँ मैं। सो ये आठ मीटिंग मतलब एट मीटिंग हम करेंगे, उसके बाद ये इवेंट बंद हो जाए तो सही है। तो मैंने कर दिया डन। आप चाहे तो किसी को इनवाइट भी कर सकते हो यहाँ पे, उनके पास Calendar पे भी रिपीटेशन आ जाएगा। सेव। अब देखिए क्या हुआ, तो मैं अक्टूबर पे चला जाता हूँ सीधे, आई थिंक सेकेंड, ये देखिए स्टार्ट हो गया। आपने स्टार्ट किया था मंडे वेडनेसडे फ्राइडे, पर आपने स्टार्ट किया था पाँच से, तो पहला आ गया वेडनेसडे को देखिए, दूसरा आ गया फ्राइडे को। अब नेक्स्ट वीक देखते हैं, देखिए मंडे वेडनेसडे फ्राइडे, तो इस तरह तो ये तीन इवेंट हो गया। पहले दो था तो पाँच, नेक्स्ट वीक जाते हैं ये तीन हो गया तो हो गया आठ। उसके बाद देखिए आप देख रहे हो कोई भी इवेंट नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपने Calendar पे बताया था कि मुझे ना ये मीटिंग सिर्फ आठ बार ही करना है, इसलिए ये सिर्फ एट टाइम्स ही आपको दिखा रहा है। तो ये गाइज ये फीचर आप यूज़ कीजिए अपनी टीम के साथ मीटिंग करने के लिए, आपके पर्सनल लाइफ में जो आपको रिमाइंडर्स चाहिए पेमेंट का, विशेस का, आप इसको सेटअप कीजिए। तो ये recurring events से आपका Calendar फिल हो जाएगा और आपकी लाइफ और काम में काफ़ी कुछ ऑर्गेनाइजेशन आ जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.